नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है जो कतर के अमीर हैं उनके साथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, क्योंकि COP28 का एक मीटिंग हो रहा था दुबई के अंदर, तो वहाँ पे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गए थे। उनके साथ बहुत सारे नेताओं की और जो world leaders हैं उनकी तस्वीरें वायरल हो रही हैं, वीडियो वायरल हो रही हैं, खासतौर से ऋषि सुनाक की। तो ऐसे में क्या हुआ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है वो कतर के जब लीडर से मिले, वो तस्वीर बहुत ज़्यादा वायरल हो गई है। अब उसके पीछे का रीज़न तो आप समझ ही रहे हो क्यों, क्योंकि कतर की कोर्ट ने क्या किया है, भारत के आठ एक्स नेवी पर्सन्स को डेथ पेनल्टी सुनाई थी। उसके जवाब में इंडिया ने एक फाइल किया है कि कम से कम इसको जो भी प्रोसीजर है उसमें हमें भी समझाओ कि किस तरह से इनको डेथ पेनल्टी सुना दी गई और हम कुछ इनमें कर सकते हैं, इनको बचा सकते हैं। ये अपील भारत की मान भी ली गई थी और अब उससे बड़ी कोर्ट में ये फैसला जा चुका है और वहाँ से सुनवाई हो रही है। देखो, जहाँ भी इस्लामिक कानून लागू होता है, आप पहले बात समझ लो, इंडिया में किसी रिलीजियस कानून को नहीं माना जाता है, जो संविधान है उस हिसाब से माना जाता है। जहाँ रिलीजियस कानून माना जाता है वहाँ पे जो स्टेट का हेड होता है, वो मतलब जो वहाँ का राजा होता है, वो किसी को भी जो डेथ पेनल्टी जिसको हो गई है उसकी डेथ पेनल्टी को निरस्त कर सकता है और छोड़ सकता है। फॉर the example के लिए कुछ ऐसे केस होते हैं जो माने जाते हैं कि समाज के ऊपर एक तरह से अत्याचार है। जैसे मान लो कि किसी का जो है पब्लिकली हरेसमेंट हुआ या पब्लिकली किसी के साथ, किसी महिला के साथ में दुर्व्यवहार हुआ, अगर वो महिला कुछ दिन के बाद चाहे कि वो कोर्ट से केस वापस कर ले तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से वो वापस नहीं कर सकती है। मतलब अगर उस व्यक्ति को जिसने हरेसमेंट किया था उसको अगर डेथ पेनल्टी कोर्ट ने सुना दिया है तो महिला उसे पर्सनली माफ़ नहीं कर सकती है। उसमें क्या होगा कि फिर राष्ट्रपति माफ़ कर देगा तो करेगा, और राष्ट्रपति माफ़ ऐसे केस कभी करता ही नहीं है। तो ये नियम है, मतलब पर्सनली व्यक्ति तो माफ़ कर ही नहीं सकता है, क्योंकि ये जो है वो पर्सनली व्यक्ति के अगेंस्ट नहीं माना जाता है, बल्कि ये समाज के विरुद्ध मान लिया जाता है कि ये सामाजिक कुकृत्य है। तो दूसरी बात क्या है कि ये इन केसों में लागू होता है जहाँ शरिया कानून लागू होता है, वहाँ पे स्टेट का जो हेड होता है वो माफ़ कर सकता है, उसके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है। माना जा रहा है कि जो कतर के अमीर हैं वो चाहें तो माफ़ कर सकते हैं। एक नेवी पर्सन इंडिया के हैं जिनको वहाँ पे फांसी की सज़ा सुनाई गई है। हालांकि उनका दोष क्या है, वो कह रहे हैं कि जिन कंपनी में ये लोग काम करते थे वो कतर की मिलिट्री के साथ में बहुत ज़्यादा कोलेबरेट करती है। वहाँ से हमने जो इटली के साथ में कुछ सबमरीन बनाने का कॉन्ट्रैक्ट कर रखा था उसका इन्फॉर्मेशन इन लोगों ने निकाला और इंडिया और इसराइल को शेयर कर दिया। क्योंकि ये ex indian navy person हैं तो इनके पास ज़्यादा नॉलेज थी, इस वजह से इनके ऊपर हमने आरोप लगाया। ओवरऑल देखा जाए तो जिस कंपनी में ये लोग काम कर रहे थे उस पूरी कंपनी के मैनेजर से सबको जेल कर दिया गया था 2022 में ही। अब जाके इनको 2023 में डेथ पेनल्टी भी सुना दी गई है। तो माना जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब इनसे मिले होंगे, क्योंकि इतनी भीड़ थी, एक सौ बानवे देश के लीडर्स वहाँ पे उपलब्ध थे, उस बीच में अगर मोदी जी ने स्पेशली इनसे बात की चीत करी जाके, तो इसका सिंपल सा मीनिंग ये निकलता है कि हो सकता है नरेंद्र मोदी ने इसके बारे में बात करी हो कि जो भी हमारे एक्स नेवी पर्सन हैं उनको आप इस तरह से ना ट्रीट करो और कम से कम उनके साथ में न्यायपूर्वक जो भी फैसला है वो होना चाहिए। और वैसे भी इंडिया की अपील सुन ली गई है, क्योंकि इतनी बड़ी हमारी पॉपुलेशन है, इतना ज़्यादा हमारा इन्फ्लुएंस है geopolitics में और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, तो इस तरह से इंडिया की साख के लिए भी ये बहुत बड़ा मुद्दा हो जाता है अगर ऐसा नहीं होता है। तो इस वजह से इंडिया लगातार ट्राई कर रहा है कि इंडिया के जो एक्स नेवी पर्सनस हैं वो छूट जाएँ। दूसरी बात क्या है कि जो COP28 हुआ इसका अगर आपको लिंकेज ढूंढना है तो आप जी ट्वेंटी जब इंडिया होस्ट कर रहा था उस टाइम से ढूंढ। जो बायोफ्यूल वाला अलायंस बना था, आपने वीडियो जरूर देखी होगी, तो उस बायोफ्यूल्स का अलायंस जो है वो इसी से प्रभावित था। उन्नीस सौ चौरानबे में ये संगठन बना था और अब तक ये 28 बार मीटिंग कर चुका है, इसलिए COP28 का नाम था।